नमस्कार, आइए आपकी जन्मपत्री पर प्रकाश डालें। आपने डेट ऑफ बर्थ दी है 21 जनवरी 1980 शाम के सात बजकर बयालीस मिनट। सिंह लगन और कुंभ राशि की आपका हॉरोस्कोप है। लगन के मालिक सूर्य हैं और राशि के मालिक शनि हैं। लगन से शुरुआत करते हैं। लगन में तीन ग्रह बैठे हैं, राहु, बृहस्पति और मंगल। अगर राहु कहें तो वो भी एक वक्री ग्रह ही है। लगन में बृहस्पति और मंगल भी वक्री हैं। वक्री ग्रह जीवन में शक्ति होते हैं, शक्तिशाली होते हैं, अपनी दशा भोग काल में तरक्की देने में सक्षम होते हैं। साथ ही साथ वक्री ग्रह चेष्टाबली होते हैं, व्यक्ति की उम्मीदों को बढ़ाते हैं, व्यक्ति के मन में बहुत सी आकांक्षाएं उत्पन्न करते हैं। व्यक्ति इसको ये भी कह सकते हैं कि ये व्यक्ति को शांति नहीं दे सकते। मन में कुछ ना कुछ नया, ये हो जाए, वो हो जाए, ये हो जाए, वो हो जाए, इस प्रकार की स्थितियाँ वक्री ग्रह देने में सक्षम है। बृहस्पति और मंगल बहुत सुंदर धनयोग में है इस कुंडली के अंदर। ये पंचमेश है, ये नवमेश है और योग कारक मंगल भी है। भूमि, जमीन, जायदाद, वाहन सुख आपको मिलेगा। धन त्रिकोण से संबंध है तो बृहस्पति मंगल का बहुत सुंदर योग इस कुंडली में मिला जो लग्न में विराजमान है। साथ में राहु है। शास्त्र कहता है जब गुरु राहु एक साथ हों तो बनता है गुरु चांडाल योग, लेकिन साथ में यहाँ मंगल भी है। अब इसको गुरु चांडाल की कैटेगरी में लाना गलत रहेगा। अब इसको कह सकते हैं कि बृहस्पति के साथ राहु बैठा है। गुरु चांडाल के लिए नियम होता है कि गुरु और बृहस्पति राहु एक साथ हों तो ये गुरु चांडाल है। अब ये गुरु चांडाल नहीं है, यहाँ गुरु के साथ राहु है। जब राहु सिंह राशि के अंदर हो और बृहस्पति सूर्य की राशि के अंदर है तो सूर्य राहु का शत्रु है। शत्रु ग्रह अगर कुंडली में बैठा है, यानी राहु सूर्य की राशि में शत्रु राशि में बैठा है, सूर्य पर ग्रहण लगाने का काम करता है राहु। साथ ही साथ आपका जो सूर्य है वो छठे घर में शनि की राशि में है, तो सूर्य की राशि में राहु ने ग्रहण लगाया और सूर्य भी शनि की राशि में पहुंच गया छठे घर में। ये कॉम्बिनेशन व्यक्ति की मति को भ्रम कर सकता है।
ऐसे लोग बाग अपनी इमेज को बरकरार रखने के लिए, अपनी शेखी को दिखाने के लिए, चाहे उनका जेब से पैसा लग जाए, चाहे उनको कर्ज हो जाए, लेकिन लोग बाग ये कोशिश करते हैं कि मेरी राजसिकता या शान शौकत में कमी नहीं आनी चाहिए। बृहस्पति के साथ ये राहु का योग आपकी मति को भ्रमित करता है। आप ये सही डिसीजन समय पर ले ही नहीं पाते। कभी-कभी लोग बाग के उकसाने के कारण भी आपको नुकसान हो जाते हैं। यहाँ राहु सूर्य पर इस प्रकार से ग्रहण लगाता है और गुरु साथ में हो तो बुद्धि को भ्रमित करता है। सूर्य और बुध अच्छा धनयोग बनाते हैं, या सूर्य लग्नेश द्वितीयेश एकादशेश के साथ, लेकिन छठे घर में धनयोग है। सिक्स्थ हाउस में धनयोग हो तो पैसा तो मिलता है, लेकिन वो पैसा कहीं ना कहीं जीवन में बिना बात की खर्च होता है, फिजूल खर्च होता है। साथ ही साथ क्योंकि ये शनि की छठे घर की राशि में और शनि धन स्थान में बैठा है, ऐसे व्यक्ति को जीवन में पैसे की वैल्यू समझनी चाहिए। यदि वो पैसे की वैल्यू नहीं समझेगा तो जीवन में कमाएगा तो बहुत कुछ, लेकिन जब उसको ज़रूरत का समय होगा उस समय उसके पास वो पैसा नहीं होगा। धन स्थान में छठे घर का मालिक व्यक्ति को आमदनी ठीक है, पैसा आ रहा है, सब कुछ ठीक है, लेकिन फिर भी व्यक्ति की इच्छाएं इतनी बढ़ रही हैं कि आमदनी के आए हुए पैसे भी ठिकाने लग गए, उसके अलावा कर्ज ले लिया वो भी ठिकाने लग गया। इसको कहते हैं गलत निर्णय के कारण जीवन में हानि होना। उसका दूसरा संकेत आता है चंद्र और केतु और शुक्र जब एक साथ हों। शुक्र चंद्रमा का कॉम्बिनेशन व्यक्ति को आकर्षण देता है, यानी व्यक्ति शौक पसंद हो जाता है। साथ में केतु भी है। अब चंद्रमा मानसिक स्थिति का मालिक राहु केतु एक्सेस में हो तो व्यक्ति की मानसिकता को समझना भी थोड़ा कठिन है। व्यक्ति खुद ही भ्रमित हो जाता है कि मुझे करना क्या है, कि यार सब कुछ जीवन में ठीक चल रहा है, आमदनी भी ठीक है, हम क्यों भ्रमित हो रहे हैं, क्यों किसी दूसरे के चक्कर में आके अपना नुकसान कर रहे हैं, क्यों कर्जा ले रहे हैं, जिस चीज़ की ज़रूरत नहीं है उस पर पैसा खर्च कर दिया। ईश्वर ने एक गाड़ी दे दी बहुत बढ़िया कि भैया उस चलाओ, नहीं मन के अंदर उमंग आ गई यार गाड़ी दूसरी लेनी है। अब बिना बात की गाड़ी का खर्चा या अन्य खर्चा अपने ऊपर डालोगे तो प्रॉब्लम आएगी। वो सिचुएशन आपके इस चार्ट में है। कुंडली को देखकर कोई भी कह सकता है कि आपको कालसर्प है, राहु केतु की परिधि में सारे ग्रह आपको आ चुके। अब जब सप्तम भाव और लगन में कालसर्प नाम की स्थिति बनती है, मैं इसको कालसर्प ना कह के ये कहूँ कि राहु केतु एक्सेस की परिधि में सारे ग्रह हों, तो ये है लगन यानी हमारा शरीर, ये है सप्तम भाव यानी पत्नी या साझेदार। तो व्यक्ति को स्वयं अपने आप से भी प्रॉब्लम है, व्यक्ति खुद ही नहीं समझ समझ पाता कि यार सब कुछ ठीक है, मैं इतनी बुद्धि भी रखता हूँ, पता नहीं मैं गड़बड़ी क्यों कर जाता हूँ। और सप्तम भाव साझेदार से प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, लाइफ पार्टनर से प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, हस्बैंड वाइफ के रिलेशन में प्रॉब्लम हो सकती है।
तो वो स्थिति यहाँ नज़र आ रही है। आपने मुझसे पूछा गुरु चांडाल, उसके बारे में मैंने बताया, कर्ज की स्थिति के बारे में आगे बताऊंगा, पार्टनरशिप में क्यों घाटा पड़ता है। मेरे हिसाब से सर मुझे ऐसा लगता है कि आप पार्टनरशिप करने से पहले पार्टनरशिप को समझना बहुत ज़रूरी है। आप शायद इस पार्टनरशिप को समझ ही नहीं पाते हैं कि आखिर मैं पार्टनरशिप कर क्यों रहा हूँ, उसके फ़ायदे और नुकसान क्या हैं, क्या मुझको इसके लिए सावधानी बरतनी चाहिए, एग्रीमेंट करूँ ना करूँ, किससे किस तरीके का व्यवहार करूँ। और जब आप इन सब चीज़ों को समझ जाएंगे ना तो शायद आपको जीवन में किसी चीज़ में प्रॉब्लम आएगी नहीं। धन नहीं टिकता, उसके बारे में भी मैंने आपको बता दिया। चलिए अब बात आते हैं आपकी दशाओं पे बात करते हैं। बुध की दशा चल रही है, धनदायक ग्रह बुध, आप देखिए यहाँ भी धनदायक है लेकिन सिक्स्थ हाउस में बैठा है। शनि जो कि दूसरे घर में है और दूसरे घर का मालिक यहाँ है। शनि और बुध ने राशि परिवर्तन करा, अब धन का और कर्ज का राशि परिवर्तन है। ऐसे में मैंने बहुत देखा है, अगर आप अपनी ज़िंदगी में हिसाब लगाएंगे तो आप खुद सोचेंगे कि मुझको ज़रूरत नहीं थी जीवन में कर्ज लेने की, मैंने अपनी गलती के कारण अपने ऊपर कर्ज चढ़ा लिया। और जब तक ये बुध की महादशा चलेगी दिसंबर 2022 तक, तब तक तो आप कर्ज मुक्त होने वाले हो नहीं। आप नवांश कुंडली में देखो, बुध षष्ठेश होकर द्वादश में बैठा है, सूर्य के साथ है, मजबूती मिल रही है, लेकिन फिर से षष्ठेश है, छठे घर का कनेक्शन आ रहा है। तो आपने अपनी गलत योजनाओं के कारण अपने ऊपर कर्ज बना लिया, इसको उतारो, उत-, कर्ज उतारने में अपना ध्यान लगाओ और दिसंबर 22 तक उससे मुक्त हो जाओ। उपाय मैं आपको सबसे लास्ट में बताऊंगा जो ओवरऑल सब चीज़ पे काम करेंगे। प्रॉब्लम्स कोई भी हो, सारे प्रॉब्लम्स पे अकेले काम करेंगे ये उपाय जो मैं आपको बताऊंगा लास्ट में। बुध की महादशा में शनि की अंतर्दशा दिसंबर 22 तक चल रही है। शनि षष्ठेश सप्तमेश है, सप्तमेश का राशि से अष्टम में जाना हस्बैंड वाइफ के बीच में रिलेशनशिप में प्रॉब्लम देता है, वाइफ की तबीयत को ख़राब करता है, गलत निर्णयों के कारण पैसे का नुकसान, गलत भाषा के कारण पैसे का नुकसान, व्यापार का नुकसान, साझेदारी से अनबन और कर्ज की स्थिति, ये सारी दिखती हैं दिसंबर 22 तक। अपने आप पर संयम रखें, कोई नया कर्ज अपने ऊपर मत चढ़ाएं, वाणी पर संयम रखें, फालतू बोलने से बचें। इन सब चीज़ों का आपको ध्यान रखना है क्योंकि आगे दशा आएगी केतु की। 7 साल के लिए केतु की दशा आ रही है आपको आगे, वो आपको संघर्ष तो कराएगी लेकिन उससे पहले आपको सभी प्रकार की परेशानियों से मुक्त होना है। अभी आपके पास लगभग दो ढाई वर्ष हैं। इन दो ढाई वर्ष में आपको जो मैं रेमेडी दूंगा उसको लगातार करिएगा, क्योंकि इस समय बुध की महादशा में शनि की अंतर्दशा और शनि की साढ़े साती आपको चल रही है।
अपने ऊपर और अधिक कर्ज ना बढ़ा लेना, गलती करके और गलत डिसीजन लेके अपना नुकसान ना कर लेना, अपने रिश्ते खराब मत कर लेना, अपने पार्टनर से रिश्ते खराब नहीं कर लेना, अपने लाइफ पार्टनर यानी पत्नी से रिश्ते खराब मत कर लेना, अपव्यय से बचना, फिजूल खर्च से बचना है आपको, बहुत बुद्धिमानी से आपको यहाँ काम लेना है। उसके बाद जब सात साल की केतु की दशा आएगी, यह केतु की दशा आपको तरक्की तो देगी, पैसा तो आएगा, लेकिन ऐसे में थोड़ी ये दशा आपसे संघर्ष कराएगी। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, आपको अपने डिसीजंस पर ज़्यादा ध्यान देना। आपके निर्णय ही इस कुंडली में सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि अगर ये व्यक्ति अपने निर्णय सुधार ले और एकजुट होकर काम करे तो ये बहुत अच्छे पैसे कमा सकता है। कौन सा काम करने से आपको फ़ायदा मिलेगा? देखिए, शुक्र इस कुंडली में शनि की राशि में, शुक्र कर्म भाव का मालिक है, शनि भी कर्म भाव का मालिक है, शुक्र शनि की राशि में है, शनि बैठा है बुध की राशि में। यहाँ शनि शुक्र एक साथ फिर से शनि की राशि में। जब शुक्र शनि शुक्र शनि का रोल बार बार किसी कुंडली के अंदर आए, यहाँ भी देखिए आप, शुक्र शनि एक साथ हैं बुध की राशि में, ट्रेडिंग्स में फ़ायदा मिलेगा, कमीशन के कामों में का फ़ायदा मिलेगा। उसके साथ शुक्र शनि, शनि लोहा है, शनि पत्थर है, शनि भूगर्भ से निकलने वाली चीज़ें हैं, धरती से निकलने वाली, चाहे वो अनाज हो, चाहे वो फल हो, चाहे वो खेती हो, चाहे वो डीजल हो, चाहे वो पेट्रोल हो, चाहे वो पत्थर हो, टाइल्स हो, ग्रेनाइट्स हो, मार्बल्स हो, ये सारी चीज़ें आती हैं। जिस भी काम में सुंदरता भी आ जाती हो, जैसे टाइल्स में सुंदरता है, स्टील में सुंदरता है, सैनिटरी है, ऐसे सारे काम आपके लिए बढ़िया रहेंगे। आप इसमें ट्रेडिंग कर लो चाहे कमीशन कर लो, वो सब आपके लिए फ़ायदेमंद है। इनसे अलग जाओगे तो जीवन में नुकसान पाओगे। तो काम बता दिया। रत्न कौन सा धारण करना चाहिए इस कुंडली के लिए? एकमात्र जो फायदेमंद रत्न है वो है पुखराज। पुखराज से बेहतर रत्न इस कुंडली के लिए कोई नहीं है। तो आपको एक अच्छा सा पुखराज यहाँ पहना है, श्रीलंकन पुखराज पहनिए, थोड़ा सा कॉस्टली होता है लेकिन वो इफेक्टिव भी होगा। आप चाहें तो मुझसे भी प्राप्त कर सकते हैं, मैं आपको स्टोन प्रोवाइड करा सकता हूँ। दारू सिगरेट आप पीते हैं, इस आदत को छोड़िए, नहीं तो आगामी केतु की दशा में बीमार भी पड़ जाएंगे। वैसे भी ये चीज़ें सेहत के लिए भी ठीक नहीं है और ग्रह वाइज भी ठीक नहीं है। आप तो वैसे भी सूर्य के लगन के हैं, सूर्य के लगन में ये तामसिक चीज़ों का प्रयोग करोगे तो आपको हानि तो होंगी, ग्रह तो आपके नाराज़ होंगे ही। तो आने वाली दशा के बारे में बताया, रतन के बारे में बताया, अब बताता हूँ उपाय। देखिए, उपाय में क्या करना है, ध्यान तो आपको सारी चीज़ें रखनी ही होंगी। उसके अलावा अगर हो सके तो रोज़ाना भगवान शिव के मंदिर जाओ, उन पर एक लोटा जल चढ़ाओ। ओम नमः शिवाय का मंत्र जाप करते हुए जल चढ़ाइए। जल के अंदर थोड़ा सा कच्चा दूध, थोड़ा सा मीठा और थोड़े से काले तिल डालकर आप ओम नमः शिवाय का मंत्र का जाप करते हुए भगवान शिव का अभिषेक करें रोजाना। दूसरा, रुद्राष्टकम का पाठ करें, रोजाना रुद्राष्टकम का पाठ करें। रोजाना तीन बार हनुमान चालीसा का पाठ करें, लगातार एक ही बार में बैठकर तीन बार हनुमान चालीसा का पाठ करना है। शनिवार की शाम को सरसों के तेल का दीपक आपको मिट्टी के दिए में जलाना है। पीपल के नीचे सूर्यास्त के बाद दीपक जलाकर शनिदेव से प्रार्थना करें कि मुझसे जो भी गलती हुई है उनको क्षमा कीजिए, मुझ पर कृपा कीजिए, और वहाँ पर खड़े होकर हनुमान चालीसा का पाठ कीजिए। तो ये उपाय लगातार करने हैं। शिव जी की पूजा, शिव जी को जल चढ़ाना, रुद्राष्टकम करना, रोजाना तीन बार हनुमान चालीसा करना और ये सरसों के तेल का दिया, ये चार चीज़ रेगुलरिटी में रखनी है। उसके अलावा कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन ये उपाय रेगुलर से हों, नियम से हों, तो ही आपको ज़्यादा फ़ायदा देंगे, क्योंकि रेगुलरिटी में किया हुआ उपाय और पुखराज धारण कीजिए। जितनी भी बातें मैंने आपको समझाई हैं उन पर आप ध्यान दीजिएगा। आपके अंदर बहुत काबिलियत है, आप जीवन में तरक्की कर सकते हैं, लेकिन आपके गलत डिसीजंस ही आपको जीवन में डाउनफॉल की तरफ ले जाएंगे। दान के लिए मैं कुछ नहीं कहूँगा। शनिवार के दिन अगर करना चाहते हैं तो अन्न दान करें। जो निर्धन लोग हैं, गरीब लोग हैं, वर्कर्स हैं, उनको आप अन्न का दान करें। उनको पैसे वैसे मत दें, उन्हें अन्न का दान करें। चाहे पका हुआ धन हो, चाहे सूखा धन हो, कैसा भी हो, रॉ मटेरियल हो, लेकिन आप उनको अन्न का दान करें, वो आपके लिए बेहतर रहेगा। तो ये था आपके होरोस्कोप का एनालिसिस। नमस्कार।